ACC और Ambuja Cement के स्टॉक्स में क्या करें, बिकॉज अल्टीमेटली ये अब अदानी ग्रुप को बिलोंग कर रहे हैं and that's why stock price में एक अच्छा खासा प्रेशर हम यहाँ पे देख रहे हैं। सो ACC और Ambuja को एक्वायर करने से पहले के जो प्राइस लेवल से उनसे भी ये कंपनीज, ये स्टॉक्स नीचे जा चुके हैं and that is the major concern of the market. So मुझे ऐसा लगता है कि जो जो लोगों ने ये दोनों स्टॉक्स जो है ACC हो या Ambuja Cements हो, जिसमें एक अप, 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 अपमूव हमने देखा था आफ्टर द एक्विजिशन, तो जो जो लोगों को लग रहा था कि ये सिर्फ अदानी ग्रुप में चले गए एंड दैट्स वाई ये रॉकेट बनेंगे, सो आई थिंक उनके लिए तो आंसर सीधा सीधा बहुत ही क्लियर है। बट एज अ बिजनेस अगर आप बोलोगे, as a cash flow business अगर आप बोलोगे, वहां पे मुझे इन कंपनीज में अभी भी कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आता है। But there is a concept called collateral damage. So ये अभी पूरे के पूरे कोलैटरल डैमेजेस के शिकार होते हुए दिख रहे हैं। Major reason because they belong to Adani group. And अगर, अगर अदानी ग्रुप को पैसों की रिक्वायरमेंट लगती है, लोन्स में अगर कहीं पे प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, so I will not be surprised कि अदानी ग्रुप शायद, दिस इज अ पॉसिबिलिटी कि अदानी ग्रुप शायद ACC या Ambuja Cements के स्टॉक्स को भी वो प्लेज कर सकते हैं। So because to raise money, अगर वहां पे इजीली पैसा अवेलेबल नहीं हुआ, so definitely there could be a problem. एक चीज याद रखनी होगी, 2.2 लाख करोड़ रुपीस का डेट अडानी ग्रुप पे अभी है। सो ये डेट अगर हम देखते हैं, कहीं ना कहीं इसका रीपेमेंट या मैच्योरिटी इन बिटवीन आती रहेगी and at that point of time some problems could be faced. क्या होता है, एक बार एक बार एक प्रॉब्लम आता है और उसका कैस्केडिंग इंपैक्ट बहुत बड़ा होता है। I am not trying to compare IL&FS with Adani group specifically, but we have seen जब IL&FS में प्रॉब्लम हुआ था तो उसके बाद कैसे डेट के प्रॉब्लम्स पूरे सेक्टर में सामने आते गए and that could be a big problem. So that's why, so उसका एक इंपैक्ट डेफिनेटली ग्रुप कंपनीज के शेयर प्राइसेस पे भी हो सकता है। आज भी जब हम बात कर रहे हैं 10-10% के अदानी ग्रुप के स्टॉक्स नीचे है, but Ambuja Cements and ACC are down by one, one and half percent. तो वहां पे वैल्यूएशंस पे अगर हम देखते हैं तो कहीं ना कहीं वो एक comfort compare to earlier valuations अभी ACC और Ambuja Cement as a business point of view से हमें दिखता है। But we can not deny that कि अगर ओवरऑल ग्रुप स्टॉक्स पे प्रेशर आएगा तो वहां पे सेलिंग प्रेशर हो भी सकता है। तो जैसे मैंने बोला कि जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ अब ACC और Ambuja Cement अदानी ग्रुप के पार्ट हो चुके हैं and that's why we should buy ऐसा सोचा था और उसका वो सोच के अगर इन्वेस्टमेंट किया है तो आंसर ढूंढने में कोई ज्यादा तकलीफ होनी नहीं चाहिए। हाँ, बट अगर कोई बोल रहा है कि नहीं नहीं एज अ बिजनेस में काफी लंबे समय से अगर ये Cement stocks में इन्वेस्टेड रहना चाहता हूं। सो वहां पे एक एज अ बिजनेस बोल के एक पॉसिबिलिटी हो सकती है, बट कोलैटरल डैमेज की रिस्क जो है वो इस कंपनी पे, इन दोनों कंपनीज पे अवेलेबल है। हो सकता है if you don't want to have such kind of problems, so then there are other cement stocks, market leaders are also available in the market कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेगमेंट को काफी सपोर्ट कर सकते हैं। नो डायरेक्ट एडवाइस और recommendation to anybody. If you want to know what stocks और mutual funds one should have according to different risk profiles in their portfolios, तो आप हमारे मॉडल पोर्टफोलियोज को सब्सक्राइब कर सकते हो। And if you are from Bangalore, तो बैंगलोर में हम ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी को एक सेशन करने वाले हैं, इन्वेस्टिंग सेशन। सो टॉपिक है फाइनेंशियल फ्रीडम। तो अगर उसकी सीट आपको बुक करनी है तो कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक्स मैंने दिए हुए हैं। You can book your seat for that Bangalore session. सुबह दस बजे से लेकर दो बजे तक वो सेशन रहेगा। एमजी रोड पे we are going to take that session. Details आपको, अगर आप बुकिंग करते हो तो आपको सारे डिटेल्स लोकेशन के आ जाएंगे। आशा करता हूं कि ये वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।